नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, झारखंड में मनरेगा के अंतर्गत एक नया वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकल कर आई है। आप सभी कैंडिडेट्स वैकेंसी को ऑनलाइन तरीके से आवेदन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यह वैकेंसी आप लोग को जो है ऑनलाइन तरीके से भरनी है। पूरी प्रोसेस आपको बताया जाएगा कैसे आप लोग जो है आवेदन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जो कि ग्राम रोजगार सेवक सहित अन्य पदों के लिए वैकेंसी निकाला गया है। और इन सभी पोस्ट के लिए दोस्तों अलग अलग Qualification चाहिए। तो ये आप लोगों को जो है डिटेल में बताया जाएगा किस पोस्ट के लिए क्या Qualification आप लोगों से जो मांगा गया है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे तरीके से ज़रूर देखें। तो दोस्तों देखिए आप लोग का वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो कि पूरा डिटेल में आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। देखिए जिला ग्रामीण विकास अभिकरण कोडरमा से निकल कर आई है। क्या आप दोस्तों तो अदर जिला के हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं? तो बिल्कुल आप लोग आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा आप किसी एक जिला से ही आवेदन करेंगे। अगर यदि आप आपका सिलेक्शन हो जाती है और आप मल्टीपल जिला में आवेदन कर दिए हैं तो ध्यान रखिए दोस्तों आपका जो है सिलेक्शन स्वतः रद्द कर दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप इस बात का ख्याल रख करके किसी एक ज़िला में ही आप आवेदन कीजिएगा। चलिए आप अपने ज़िला की अपडेट पाने के लिए ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी आपकी यह वैकेंसी आएगी आपको सूचना दे दिया जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्या क्या जो आप लोग का पोस्ट निकल कर आई है। तो देखिए तकनीकी सहायक जो कि सहायक अभियंता के समक्ष यहाँ पर कुल मिलाकर देखिए पाँच पोस्ट निकाला गया है। तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समक्ष कुल मिलाकर चौदह पोस्ट है। लेखा सहायक में देखिए चार पोस्ट है। कंप्यूटर सहायक में देखिए पाँच पोस्ट है। और ग्राम रोजगार सेवक में देखिए आप लोग का जो है इकतीस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल कर आई है। आप सभी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, बिल्कुल ऑनलाइन तरीके से करेंगे। और यहाँ पर जो वैकेंसी आप लोग का निकाला है टोटल अड़सठ पदों के लिए वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। आइए दोस्तों यह जो वैकेंसी है आप लोग देखिए यहाँ पर सबसे पहले ही बता दिया गया है कि कैसे आप आवेदन करेंगे। पच्चीस अगस्त से फॉर्म भराना स्टार्ट होगा, जो कि नौ सितंबर तक आप लोग आवेदन करेंगे। Apply R D D dot Jharkhand dot gov dot in के माध्यम से देखिए फॉर्म को आवेदन कर सकेंगे। चलिए बात करते हैं इस वैकेंसी का Qualification के बारे में, ठीक है, जो कि सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर अलग अलग Qualification आप लोगों से मांगा गया है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं तो तकनीकी सहायक सहायक अभियंता के समक्ष पोस्ट के लिए Qualification. तो देखिए जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे इसके लिए यहाँ पर देखिए सिविल संकाय में बीई बीटेक आपका जो है होना जरूरी है, ठीक है। बीई बीटेक वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। और अतिरिक्त योग्यता भी आपका जो है जरूरी है। इसमें अतिरिक्त योग्यता में क्या मांगा गया आप लोगों से, तो देखिएगा एम टेक अगर यदि कर लिए हुए हैं, ठीक है, सिविल संकाय में एम टेक किए हुए हैं, या फिर देखिए P G D C A, या फिर देखिए एम सी ए किए हुए हैं, या फिर देख देखिए इसमें M C A computer science अगर यदि कर लिए हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ये भी देखिए आपका अतिरिक्त योग्यता में ही माना जाएगा, जो कि आप यहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं, ठीक है। अगला जो पोस्ट है देखिए यहाँ पर तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समक्ष, इसमें देखिए आप लोग आप मान लीजिए आवेदन कर रहे हैं तो आपका इसमें जो है अनिवार्य योग्यता रखा गया है सिविल संकाय में डिप्लोमा। सिविल संकाय में आप डिप्लोमा कर लिए तो बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। और अतिरिक्त योग्यता में दोस्तों यहाँ पर मांगा गया आप लोगों से किसी भी सरकारी मान्यता पर आप संस्थान से देखिए सिविल संकाय में बीटेक की डिग्री, या फिर देखिए बीई किए हुए हैं, बीसीए हैं, या फिर देखिए बीएससी कंप्यूटर कर लिए हुए हैं, या फिर देखिए बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स है, या फिर देखिए सो।
एमसीए किए हुए हैं, पीजीडीसीए किए हुए हैं, एमएससी किए हुए हैं कंप्यूटर साइंस में, तो ये सब देखिए आप लोग को जो है अतिरिक्त योग्यता में माना जाएगा, आप आवेदन कर सकते हैं। देखिए उसके अलावा दोस्तों अतिरिक्त योग्यता और भी बताया गया, आप डिटेल में जो है पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन को, ठीक है। देखिए लेखा सहायक के लिए यहाँ पर जो है बताया गया अनिवार्य योग्यता आपका जो है क्या होना चाहिए, तो ध्यान रखिए सब बीकॉम ऑनर्स, ठीक है, यानी बीकॉम की डिग्री आपका होना चाहिए जो कि पचपन प्रतिशत अंक के साथ। ध्यान रखिए सब बीकॉम की डिग्री पचपन प्रतिशत अंक के साथ आपका जो है होना चाहिए, तभी आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। और देखिए अतिरिक्त योग्यता इसमें जो आप लोगों से मांगा गया है, जैसे कि एमकॉम किए हुए हैं, बीसीए किए हुए हैं, एमसीए किए हुए हैं, पीजीडीसीए किए हुए हैं, एमएससी किए हुए हैं, तो ये सब देखिए आपका जो है अतिरिक्त योग्यता में माना गया है। और भी यहाँ पर जो है डिग्री जोड़ा गया है अतिरिक्त योग्यता में, जो कि आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो कंप्यूटर सहायक के लिए जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे तो ध्यान रखिएगा इसमें आपका जो है अनिवार्य योग्यता में जो रखा गया है, देखिए बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स होना चाहिए, या फिर देखिए बीएससी कंप्यूटर सामान्य से किए हुए हैं, या फिर देखिए बीसीए किए हुए हैं, या फिर ध्यान रखिए सामान्य स्नातक यानी ग्रेजुएशन किए हुए हैं किसी भी मतलब सब्जेक्ट से, और साथ में पीजीडीसीए कर लिए हुए हैं, तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ये देखिए आपका अनिवार्य योग्यता है। और वहीं पर दोस्तों आपका जो है अतिरिक्त योग्यता में देखिए रखा गया है, तो अतिरिक्त योग्यता में दोस्तों आप लोगों से जो मांगा गया है, देखिए यहाँ पर बताया गया है कि M C A, P G D C A, M S C, M S C computer science अगर यदि किए हुए हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। और भी देखिए लिस्ट दिया हुआ है अतिरिक्त योग्यता की, आप यहाँ पर देखिए डिटेल में देख सकते हैं। अगला यहाँ पर देखिए ग्राम रोजगार सेवक, ध्यान रखिए ग्राम रोजगार सेवक के लिए जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, इसमें देखिए आप लोग का जो अनिवार्य योग्यता रखा गया है, यहाँ पर देखिए अच्छे तरीके से इसको आप समझ लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स ग्राम रोजगार सेवक के लिए ही आवेदन करेंगे, ठीक है। देखिए सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट, देखिए इंटरमीडिएट आप किए हुए हैं तो बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। या फिर दोस्तों देखिए यहाँ पर इंटरमीडिएट रखा गया है, या फिर देखिए इसके बराबर इंटरमीडिएट के बराबर क्या हो जाएगा, मैट्रिक पास के पश्चात किसी भी ट्रेड में आईटीआई, ठीक है। इंटरमीडिएट मान लीजिए आप नहीं किए हुए हैं तो आई टेंथ और आईटीआई कर लिए हैं तो बिल्कुल आप लोग आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ये मतलब ये ट्वेल्थ के बराबर आपका जो है माना जाएगा टेंथ प्लस आईटीआई को, तो ध्यान रखिएगा इसका दोस्तों। और अतिरिक्त योग्यता में आप लोगों से जो मांगा गया है यहाँ पर देखिए, किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी विषय संकाय में ध्यान रखिएगा स्नातक यानी ग्रेजुएशन पास किए हुए हैं, सामान्य स्नातक या फिर देखिए जनरल मतलब ग्रेजुएशन कर लिए हुए हैं, या फिर देखिए बीसीए किए हुए हैं किसी भी संकाय विषय में, या फिर देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री किए हुए हैं, या फिर देखिए पीजीडीसीए किए हुए हैं, पीजीडीबीए किए हुए हैं, पीजीडीआरडी किए हुए हैं, ये सब देखिए आपका जो है अतिरिक्त योग्यता में माना जाएगा। और भी दोस्तों यहाँ पर बताया गया देखिए अभ्यर्थियों का जो है योग्यता स्कोर का निर्धारण इंटरमीडिएट स्नातक तथा स्नातकोत्तर योग्यता के कुल औसत प्रतिशत प्राप्तांक के आधार पर यहाँ पर जो है किया जाएगा। तो ये सब दोस्तों आप लोग जो है देख सकते हैं पूरा डिटेल में, जो कि हम आपको बता चुके हैं Qualification के बारे में अच्छी तरीके से। उम्मीद करते हैं Qualification आपको जो है समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पर आप लोग का जो एज लिमिट बताया गया है सो एक एक दो हज़ार तेईस के अनुसार आपका जो है अठारह वर्ष कम से कम होना चाहिए। अधिकतम उम्र सीमा देखिए जनरल के लिए यहाँ पर जो है बताया गया पैंतीस वर्ष, ओबीसी के लिए देखिए पैंतीस वर्ष रखा गया है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो कि सॉरी ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतीस वर्ष है और अत्यंत पिछड़ा यानी ओबीसी के लिए सैंतीस वर्ष है पुरुष के लिए। यहाँ पर सो महिला जनरल जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए अड़तीस वर्ष है। अनुसूचित जाति जनजाति महिला पुरुष दोनों के लिए यहाँ पर जो है चालीस वर्ष हो रहा है। दस वर्ष का देखिए अब दिव्यांग कैंडिडेट को यहाँ पर जो है छूट दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग जो है समझ गए होंगे कैसे आप लोग जो है फॉर्म को भरेंगे। ऑनलाइन तरीके से आपको देखिए भरनी है। और ग्राम रोजगार सेवक के लिए आप लोग को यहाँ पर देखिए पेमेंट आपको जो है किस तरह मिलेगा। देखिए ग्यारह हज़ार आपको जो है दिया जाएगा और ग्राम रोजगार कंप्यूटर के लिए चौदह हज़ार तीन सौ रुपये। इस तरह के दोस्तों आप लोग देखिए आप लोग का जो है सैलरी डिटेल भी दे दिया गया है, आप डिटेल में देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए आवेदन करने का लिंक आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं। 25 अगस्त से फॉर्म भराएगा, 9 सितंबर तक आप लोग फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। Apply R D T dot Jharkhand dot gov dot in के माध्यम से देखिए फॉर्म को आप लोग जो है आवेदन करेंगे। धन्यवाद।